सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियोस सबसे पहले। बेल आइकन दबाना ना भूलें।
मैं तुझको भी काट डालूंगा। तलवार निकाली रावण ने, तो रक्षण के लिए रावण की पत्नी का ही हाथ बीच में आ गया। अरे स्वामी क्या कर रहे हो, नारी अबला, इसको मारोगे? ये तुम्हारी तुम्हारा वीरत्व तो है, एक अबला पर प्रहार करो। कई लोग नारी पर ही ताल ठोक के बड़े अपने को दिखाते हैं कि जानती हो काट डालूंगा। अरे वो बेचारी अबला है, उसको क्या धमकी दे रहे हो, क्या धमकी दे रहे हो? शास्त्रों में इसको लिखा है अबला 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 अबला। हाँ, प्रत्येक ग्रंथ अबला अबला कहता है उसको। अबला को कोई धमकी दे तो क्या दे रहा है यार? धमकी देना है तो उसको अपने साले को धमकी दो, बीबी के भाई का, तब तो मालूम पड़ेगा दही के कौड़ी बिकाता है। <laughs> अरे बेचारी नारी को धमकी दे के कौन बड़ी बहादुरी कर रहे हो अबला को। मंदोदरी ने बीच में हाथ लगा दिया, नहीं नारी है, अबला है, इसको क्या, इसमें बड़ी वीरता आपकी दिखा रहे हो, तो काट डालूंगा मार डालूंगा। हाँ, ये बड़े वीर हो तुम। रावण समझ गया, तलवार धर ली, एक महीने का टाइम दिया, चला गया है रावण। अब सीता मैया बहुत पीड़ित थी। एक तो राम का वियोग ही अपने में बहुत बड़ा घाव था उनके लिए, ऊपर से राक्षसियों का त्रास, रावण की धमकियां। सीता मैया ने त्रिजटा मां से कहा, मां थोड़ी आग ले आओ, मैं जलना चाहती हूं। सीता मैया बहाना बना के चली गई। त्रिजटा मैया, देखो कोई भी मम्मी अपने बेटी को जलने के लिए आग दे ला करके, ये संभव है क्या? कोई माँ अपनी बेटी को जला सकती है? कोई बहुत नागिन हो तो अलग बात है, नागिन हाँ? नहीं, कोई माँ अपनी बेटी को जला सकती है? सास भले अब हम हालांकि बेचारी आजकल की सासुएं अब वो नहीं रह गई पहले वाली, अब नहीं रह गई। अब तो सास को ही डर लगता है कि कहीं बदवा न दे हमका यहाँ। हाँ, मतलब बढ़ोती में चक्की पी सिंह। आजकल की सासुएं अब सब डर डर के रह रही हैं। वो हमें खुखार चौकी जाई का, तुरंत धमकी देती, चौकी जाई का, सौ नंबर लगाई का। तो पहले की सासुएं दूसरी थी, आजकल की सासुएं एडजस्ट कर ली हैं इस बेचारी हैं। खैर, तो त्रिजटा को मां कहती है जानकी मैया, कोई मां आग ला के देगी बेटी के लिए अपने, जल जाओ। त्रिजटा बहाना बनाई चली गई कि निसीना अनल मिली सुन सो कुमारी,
निसीना अनल मिली सुन सुकुमारी।
अस कहीं सो निज भवन सिधारी, अस कहीं सो निज।
भवन सिधारी।
अब सीता मैया को एक सहारा था त्रिजटा का, वो चली गई। तो सीता मैया अब चंद्रमा से, तारों से, अशोक के फूलों से आग मांग रही हैं। सीता मैया को जब आग मांगते देखा, जन जन से आग मांग रही हैं, तो हनुमान जी ने मन ही मन ठान लिया कि जिसका बेटा ही आग हो, खल बन पावक ज्ञान घन, जिसका बेटा ही आग हो और उसकी माँ आग को तरस रही है। माँ तू चिंता न कर, जरा कल ठीक से भोर होने दे, दिन होने दे थोड़ा सा, पूरी लंका में कल आग ही आग। मेरी माँ आग को तरसे, लंका भर में कल सवेरा होते ही हाँ, आग ही आग मिलेगी। अब हनुमान जी अंगूठी गिराए ऊपर से, राम जी की अंगूठी। सीता मैया को लगा अशोक भाई ने पुष्प वो अंगारा दिया है, अंगारा गिर रहा है। मणि जड़ित अंगूठी थी, मणि मुदरी, मणि मुदरी थी वो, और चमचमाती हुई जब नीचे आनी शुरू हुई तो उनको लगा कि अंगारा गिर रहा है, अशोक भाई ने दिया है। वो उसको झट से कैच कर ली, लेकिन जब हाथ में लेके देखी तो अंगारा मान के ली थी, लेकिन वो थी मुद्रिका। तब देखी मुद्रिका मनोहर, राम नाम अंकित अति सुंदर। अब मुंदरी पहचानी, ये तो मेरी अंगूठी है, मैंने राम जी को दिया था केवट की उतराई के लिए, ये तो राम के पास थी, यहां कैसे आई? राम तो अजय हैं, कौन लाया? अब जानकी जी के अंदर भांति भांति के प्रश्न खड़े होने शुरू हुए। इसी बीच हनुमान जी अशोक की डाली बैठे बैठे रामचंद्र गुण बरने लागा, गाओ गाओ,
चंद्र गुण बरन लागा,
सुनते सीता कर दुख भागा, सुनते सीता।
कर दुख भागा, कर दुख भागा।
हनुमान जी डाली पर बैठ के अशोक की और राम कथा कहना शुरू किए, और राम कथा के शब्द सुनते ही सीता मैया का सारा दुख भाग गया। मैं आपसे दो सवाल पूछूं, क्या आप चाहते हो मेरे जीवन के सारे दुख भाग जाएं? चाहते हो? अच्छा, क्या आप चाहते हो कि मेरे जीवन के सारे संशय नष्ट हो जाएं, सारे क्वेश्चंस, सारे संशय सब दूर हो जाएं? चाहते हो? नहीं चाहते। सब दुख भाग जाएं और सब संशय दूर हो जाएं, लगभग सबकी इच्छा है यह। लेकिन दोनों इच्छाओं की पूर्ति एक उपाय से हो सकती है, एक उपाय से। अगर आप चाहते हो कि मेरे जीवन के सब संशय भाग जाएं और आप चाहते हो मेरे जीवन के सारे दुख भाग जाएं, तो दोनों चीजें पाने का एक उपाय है, राम कथा सुनो। राम कथा सुनो, सुनते सीता कर दुख भागा, राम कथा सुंदर करतारी, संशय विहग।
बड़ा जीवन के सारे संशयों को दूर करने वाली और जीवन के सारे दुखों को भगाने वाली जो वस्तु है उसका नाम है जय जय राम कथा।